सुप्रभात बच्चों, आप सब लोग कैसे हैं? ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और घर में पढ़ाई भी कर रहे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम लोग हिंदी साहित्य में से पाठ ग्यारह, मुकदमा हवा पानी का आदर्श पाठ करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पाठ ग्यारह, मुकदमा हवा पानी का। बच्चों, पुराने ज़माने में लोग अपनी शिकायतें लेकर राजा के दरबार में न्याय के लिए जाते थे और राजा दोनों पक्षों की बातें सुनकर निर्णय सुनाया करते थे। आज हम एक ऐसे ही विशेष मुकदमे के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें लोग हवा और पानी को आरोपी मानते हुए राजा से न्याय की गुहार लगाते हैं। राजा क्या निर्णय सुनाते हैं, आइए इस नाटक के द्वारा हम लोग जानेंगे। महाराज का दरबार। महाराज सिंहासन पर बैठे हैं। एक तरफ मंत्री और दरबारी गण बैठे हैं। सामने अन्य लोग बैठे हैं। महाराज, मंत्री जी क्या शिकायत करने वाले लोग आए हैं? मंत्री खड़े होते हुए, जी हाँ महाराज। महाराज, जिनके बारे में शिकायत आई है, क्या उन लोगों को भी यहाँ बुला लिया गया है? मंत्री, जी हाँ महाराज, आज सब शिकायतें हवा और पानी के बारे में हैं। वे पास के कमरे में बैठे हैं। महाराज, ठीक है, मुकदमे की कार्रवाई शुरू करें। पहले पानी को बुलाया जाए। मंत्री इशारा करते हैं। भीगे कपड़े पहनकर एक लड़का हाजिर होता है। उसके कपड़ों के भीतर छिपे टेप रिकॉर्डर से पानी की कल कल की आवाज़ सुनाई देती है। पानी, महाराज की जय हो। महाराज, पानी, तुमसे इन लोगों को शिकायत है। यदि शिकायत सच साबित हुई तो तुम्हें दंडित किया जाएगा। पानी, महाराज, मुझे नहीं मालूम कि ये लोग मुझसे क्यों नाराज़ हैं। मैं एकदम निर्मल हूँ महाराज। मंत्री, महाराज, लोगों को पहली शिकायत यह है कि पानी अब निर्मल नहीं रहा। यह नदियों और नहरों में बहते समय गंदगी और बीमारी अपने साथ बहाकर सब जगह पहुंचा देता है।
पानी, महाराज, ये लोग पहले की तरह मुझ पानी की रखवाली नहीं करते हैं। पशुओं को जोहाड़ के भीतर तैरने देते हैं। पशु अपनी गंदगी तालाब में छोड़ देते हैं। गाँव की दूसरी गंदगी भी तालाब में फेंक दी जाती है। नदियों में कारखानों की गंदगी व शहर के गंदे नालों का पानी छोड़ा जाता है। महाराज, मैं अपने आप गंदा नहीं होता। महाराज, भाइयों, आपके पास इसका क्या जवाब है? लोग आपस में फुसफुसाहट कर बात करते हैं। फिर उनमें से एक बोलता है। एक व्यक्ति, महाराज, यह तो मान लिया, पर कहीं बरसना कहीं नहीं बरसना, यह तो इस पानी की मनमानी है। पानी, नहीं महाराज, मुझ पानी की मर्जी कहाँ चलती है। जहाँ का वातावरण अनुकूल हो वहाँ मुझे जाना ही पड़ता है। इन लोगों ने पहाड़ियों को काटकर मैदान बना दिए हैं, वन नष्ट कर दिए हैं। ऐसी जगह बरसात कैसे हो सकती है? वर्षा न होने के लिए भी यही लोग जिम्मेदार हैं। दूसरा व्यक्ति, अधिक वर्षा के लिए कौन जिम्मेदार है? पानी, जो बादल बना है वह तो बरसेगा ही, फिर जहाँ वर्षा का पानी बहना चाहिए, जहाँ नदी बहनी चाहिए, जहाँ मेरे सुस्ताने की पुरानी जगह होगी वहाँ तो मैं जाऊँगा ही। लोगों ने ऐसी जगहों पर घर बना लिए हैं। ऐसे घर तो डूबे डूबेंगे ही। मैं इनकी बनाई गलियों नालियों में घूमता रहूँ, यह कैसे संभव है? लोग आपस में बातें करते हैं। तीसरा व्यक्ति, महाराज, हमारा गाँव सदियों से ऊँची जगह पर बसा हुआ है। हमने नीची जगहों पर कोई घर नहीं बनाया है। फिर भी इस बार हमारा गाँव बाढ़ का शिकार हुआ है। महाराज, पानी आँख मूंद कर चलता है। पानी, नहीं महाराज, मैं देख कर चलता हूँ, तभी तो ढलान की तरफ जाता हूँ। कभी ऊँची जगह चढ़ने की कोशिश नहीं करता हूँ। ये लोग जानते हैं कि इनके गाँव के पास एक पहाड़ है। पहले उस पर बहुत से वृक्ष थे। पहाड़ से उतरते समय मैं वृक्षों के बीच में से होकर आता था और सीधे पानी के रास्ते यानी नदी नाले में बहता था। अब लोगों ने पहाड़ से वृक्ष साफ कर दिए हैं। मैं वहाँ से उतरता नहीं हूँ, बल्कि सीधा लुढ़कता हुआ नीचे आता हूँ। मुझे खुद पता नहीं चलता कि मैं नीचे कहाँ गिरूँगा। महाराज, और कोई शिकायत है?
कोई नहीं बोलता। महाराज, तुम्हारी चुप्पी इस बात की गवाह है कि तुमने भी इन कारणों को मान लिया है। तुम्हारा भला इसी में है कि अपनी गलतियाँ सुधारो और पानी को निर्मल तथा उपयोगी रहने दो। तो बच्चों, आज हम लोगों ने पाठ ग्यारह मुकदमा हवा पानी का आदर्श पाठ सुना। इसी पाठ का अगला वीडियो में हम अगले भाग को पढ़ेंगे। तब तक प्यारे बच्चों, आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।